अमस्का दोस्तों गरेलो सिक्षा में आपका स्वागत हैं दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको सर्दी खांसी वा जुखाम से छुटकारा पाने के लिए काड़ा बनाने के बारे में बताऊंगे तो इसका इस्तिमाल करके आप सर्दी जुखाम वा खासी से हमेशा के लिए चुटकारा पा सकते हैं दोस्तों सर्दी खासी वा जुखाम गले में दर्ब और खारी सोने पर इस काड़े को बस एक बार लेने से आप सर्दी खासी जुखाम से हमेशा के लिए कारा पा सकते हैं सर्दी जुखाम तो ठंडी के मौसम में होना आम बात है ठंडी के मौसम में हलकी सीला परवाही हमें सर्दी जुखाम लाशकती है और हमें बार बार दवाई खाने पड़ती है अगर आपका सर्दी जुखाम ठीक नहीं हो रहा है और थोड़े से मौसम परिवर्तन में आपको सर्दी जुखाम हो जाता है तो यह उपाए आपके लिए बहुत ही फाइदे मन है दोस्तों यह उपाए बहुत ही अचुप और घरेलू अयरवेडिक उपाए है जो आपकी पूराने से पूराना सर्दी जुखाम को जड़ से खत्म कर दीगा दोस्तों यह कारहा जो हम बनाना जा रहे हैं वह बच्चे से लोके बुड़े तक सभी उन रखे वैक्ती के लिए बहुत ही फैदे मन है तो चलें दोस्तों इसे कैसे बनाना है वो हम जान लेते हैं इसे बनाना के लिए सबसे पहले आपको क्या क्या चाहिए जो जान लेते हैं तो इन से भी की मिश्रन से हम कारहा बनाएंगे दोस्तों जो सेब्डी जुखाम लखाशी को दोर करने के लिए बहुत ही फैदे मन है तो आप एक पतीला ले पतीला को इंडक्शन पर रख ले फिर उसमें आप एक गिलास पानी को डाल ले फिर उसमें जो गोडले हैं उसे डाई रहे दोस्तों गोजो है यह गला को साफ करने के लिए बहुत ही फैदे मन है तो आप उसमें पानी के नुसार गोड़ को डाले फिर उसमें दो चल्मज चाई की पत्तिया मिला ले फिर आप इसमें पास सीच रहे लेंज काली मर्च को मिला ले फिर एक चुप की हल्दी डाल ले दोस्तों हल्दी सरीर को बहुत ही फैदा पहुंच वाता है तो आप इसमें एक चुप की हल्दी डाल ले फिर आप इसमें तलसी की पत्तियां को डाल दे तलसी की पत्तियां अहिरवेदिक पत्तिया हैं जो सभी प्रकार की रोगों से छुप कारा दिलाता है तो अब इसे आप धिन्याज पर उबलने दे दोस्तों यह जो एक ग्लास पाने लियो थे वो उबल कर एक कफ हो जाएगा तो आपका कारा बनकर तयार हो जाएगा तो इसे पांस से देस मिना तब उबलने दे तो देखिए दोस्तों यह उबलकर एक कफ हो लिया है आप इसे चाले आप इसे दिन में दो बार पिये दोस्तों आपका सेदी जुखाम वा खाशी हमले पटन देर हो जाएगा दोस्तों यह आजमाया होन उसका है से आपका सेदी जुखाम खाशी पाशा के लिए देर हो जाएगा तो दोस्तों उमीद करते हैं इस वीडियों से आपको कुछ अच्छी जानकारी जरूर मिली होगी अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करे और सेयर करे और अगर आपका कोई सवाल या सुझा हो तो वीडियो के निचे कमेंट करना ना भूले और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल घरेलू सिक्छा को सुस्क्राइब करें धन्यावाद